हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय यानी कि UPUMS Saifai Etawah नर्स भर्ती 2024। दोस्तों, उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा की तरफ से 535 पदों पर नर्सिंग ऑफिसर मेल फीमेल की परमानेंट भर्ती निकाली गई है। दोस्तों बता दें, आपका एग्जाम हो चुका है। एग्जाम होने के बाद आप सभी लोगों के लिए मैंने आपको अपडेट यहाँ पे दिया था, जी हाँ, बहुत पहले, कि आप लोगों का आंसर की आ चुका है। अभी ये नई अपडेट निकल के आ रही है। रिजल्ट डेट के बारे में जानकारी देंगे, ये बिल्कुल नई अपडेट है। रिजल्ट कब आप लोगों का आएगा इसकी इन्फॉर्मेशन मुझे मिल चुकी है। तो सबसे पहले मैंने आपको अपडेट यहाँ पे दिया था और बताया था कि आपका आंसर की आ चुका है। आप लोग जो हैं 10 जून 2024 तक UPUMS Saifai Etawah 535 plus vacancy nursing officer के लिए आंसर की 10 जून रात को 12 बजे तक देख पाएंगे। इसके बाद मेरे पास लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर आंसर की आ चुका है, आंसर की कैसे देखें, कैसे क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करें और इसका जो रिजल्ट है कब तक आएगा, इन सभी की जानकारी आप दो। तो आज हम आपको इस वीडियो में सबसे पहले जानकारी देंगे आंसर की कैसे आपको देखना है, आंसर की के लिए लास्ट डेट क्या है और आंसर की के लिए कैसे आपको ऑब्जेक्शन करना होगा और फिर जो है आप लोगों का रिजल्ट कब आएगा, इन सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर। तो दोस्तों आपको जाना है गूगल पर, यहाँ पे आपको सर्च करना है UPUMS Saifai Etawah. जैसे आप लोग देखोगे तो ये बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है UPUMS Saifai Etawah की वेबसाइट। आपको जाना है डायरेक्ट होम पेज पर। जैसे आप लोग जाओगे तो यहाँ पे देखोगे Uttar Pradesh Uttar Pradesh university of medical sciences Saifai Etawah Uttar Pradesh official website है। इस वेबसाइट पर आप लोग आओगे तो यहाँ पे आपको अपडेट जो है बिल्कुल मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पे ऑप्शन शो करेगा nursing officer recruitment CBT 2024। इस पे आप लोग क्लिक करोगे, नई पेज ओपन हो जाएगी। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा, पिन कोड है 206130। यहाँ पे आओगे तो देखिए ये आप लोगों के लिए अपडेट है। नंबर वन, आंसर की आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आंसर की आप लोग देख पाओगे। इसमें आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कितने क्वेश्चन गलत किए हैं, साथ ही किस क्वेश्चन पर आपको ऑब्जेक्शन करना है, इस तरीके से आप लोग देख पाओगे। तो ऑब्जेक्शन फॉर्म जो है यहाँ पे देखोगे तो 7 जून 2024 सुबह 11 बजे आप लोगों का ऑब्जेक्शन फॉर्म जो है लाइव कर दिया गया है। साथ ही आप लोग जो है 7 जून 2024 सुबह 11 बजे से आंसर की देख पा रहे हैं। यहाँ पे देखोगे तो 10 जून ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर आप लोग जो है आज रात को आंसर की देख पाएंगे। यानी कि आज है 10 जून आज है दस जून और रात को जो है बारह बजे तक आप लोग ऑब्जेक्शन कर पाओगे, साथ ही आंसर की भी आप लोग देख पाओगे। अब मैं आपको बता दूं, जैसे कि अगर आपने आंसर की देखा है और आंसर की देखने के बाद आपको लग रहा है कि किसी क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करना है, तो आप लोग उस क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन यहाँ पे कर सकते हो। उस क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको प्रूफ यहाँ पे चाहिए। बिना प्रूफ के आप लोग कोई भी ऑब्जेक्शन मत करना। अगर आपके पास प्रूफ रहेगा और आप, आपने कोई गलती नहीं किया है, आपको लग रहा है कि क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करना चाहिए, मुझे नंबर मिलना चाहिए, UPUMS ने नंबर मुझे नहीं दिया है, तो उस क्वेश्चन पर आप लोग ऑब्जेक्शन करिए। ऑब्जेक्शन जो है आप लोग बड़े सिंपल तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे देखोगे तो click here to raise objection, तो click here to raise objection, इस पर आप लोग क्लिक करोगे। जब आप लोग क्लिक करोगे एप्लीकेंट लॉगिन का यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा, यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले आपको देना है यूजर आईडी, फिर आपको देना है पासवर्ड, कैप्चा कोड यहाँ पे देना है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आंसर की का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा और पीडीएफ का ऑप्शन होगा, आंसर की पीडीएफ का ऑप्शन होगा। इस पर क्लिक करके पीडीएफ को जो है देख लो। पीडीएफ देखने के बाद जिस क्वेश्चन पर आपको ऑब्जेक्शन करना है, क्वेश्चन आईडी नोट करके आप लोग जो है ऑब्जेक्शन कर पाएंगे लॉगिन करके। तो अगर आप लोग जो हैं आंसर की देखने वाले हो तो जो भी आपकी डिटेल्स है मुझे मेल कर सकते हो। यहाँ पे ईमेल आईडी मैं नोट कर देता हूँ और आप लोग जो है इस ईमेल आईडी इस ईमेल आईडी पर सारी डिटेल्स आप मुझे मेल कर दो। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, इस समय मैं जो है कुछ प्रॉब्लम की वजह से बाहर आया हूँ, थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम होगी, लगभग टू से फोर डेज आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। आउटडोर में यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, कुछ गलतियाँ हो सकती हैं। ये मेरा ईमेल आईडी है, सारी डिटेल्स आप मुझे मेल कर दो और फिर मैं लॉगिन करके आपका आंसर की देख लूँगा। अगर आपने आंसर की देख लिया है तो वेरी नाइस, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने आंसर की देख लिया है तो आप लोग ऑब्जेक्शन यहाँ पे कर सकते हो। दस जून रात को बारह बजे तक ऑब्जेक्शन कर पाओगे। तो अभी अगर आप लोग देखोगे तो आज है नौ जून, आज है नौ जून, कल रहेगा दस जून, तो कल रात को बारह बजे तक आप लोग ऑब्जेक्शन कर पाओगे। अब मेरे पास बहुत सारे कमेंट आएंगे, सर कैसे ऑब्जेक्शन करना है, तो अभी मैंने आपको बता दिया है आंसर की के बारे में, आंसर की कैसे देखना है, कैसे लॉगिन करना है बता दिया है। अब आपको कैसे ऑब्जेक्शन करना है उसके लिए आपको यूजर आईडी, अपना यूजर आईडी और पासवर्ड मुझे मेल कर दो। ईमेल आईडी मैं फिर बता देता हूँ, M K four five five four, M K four five five four three six, एक second, three six at the rate Gmail dot com मुझे मेल कर दो। मैं चेक करके आपका आंसर की देखूंगा और आंसर की देखने के बाद जिस क्वेश्चन पर आपको लगता है ऑब्जेक्शन करना मुझे मेल कर देना, फिर मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आपको ऑब्जेक्शन यहाँ पे करना है। क्लियर हो चुका है, नो डाउट। अभी रिजल्ट आप लोगों का कब डिक्लेयर किया जाएगा, देखिए, आंसर की के बाद वन वीक के अंदर आप लोगों का जो रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी कि 15 से लेकर 17 जून के बीच में आप लोगों का जो रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। 15 से 17 जून 2024 तक आप लोगों का जो रिजल्ट है डिक्लेयर यहाँ पे दोस्तों कर दिया जाएगा। आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं नीचे कमेंट कर दो। कट ऑफ की वीडियो यहाँ पे बनानी है, बहुत ही जल्द कट ऑफ की वीडियो यहाँ पे आ रही है, थोड़ा सा आप लोग वेट करिए। लेकिन अभी कैटेगरी वाइज कैटेगरी वाइज आप लोग मार्क्स शेयर कर दो। मैं डिटेल्स में आपको बता दूँ, नंबर वन आंसर की आ चुकी है सभी की यहाँ पे 535 प्लस नर्सिंग ऑफिसर सभी की आंसर की यहाँ पे आ चुकी है। आंसर की जो है आप लोग 10 जून 10 जून रात को 12 बजे तक देख पाएंगे। आज है 9 जून, कल है 10 जून, तो अभी आपके पास बहुत सारा समय है। 10 जून रात को 12 बजे तक आंसर की देख पाएंगे, साथ ही 10 जून रात को 12 बजे तक क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन भी कर पाएंगे। बाकी मैंने ईमेल आईडी दे दिया है, डिटेल्स मुझे मेल कर दो। और इसके बाद मैं आपको बता दूं तो आप लोग अपना मार्क्स यहाँ पे शेयर कर दो, कैटेगरी वाइज कैटेगरी वाइज अपना जो मार्क्स है शेयर कर दो, क्योंकि आंसर किया चुका है। और जो आपके आंसर की में जो फाइनल मार्क्स बन रहे हैं वही मार्क्स आप मुझे शेयर कर दो। कैटेगरी वाइज यहाँ पे मार्क्स मुझे शेयर कर दो। कट ऑफ वीडियो बनानी है, कट ऑफ कितनी जाएगी, कट ऑफ की वीडियो बहुत ही जल्द आएगी, इसलिए मार्क्स मुझे कैटेगरी वाइज शेयर कर दो। और रिजल्ट आप लोगों का कब आएगा, तो देखिए जो रिजल्ट है आप लोगों का वन वीक के अंदर आ जाएगा, यानी कि आंसर की आने के बाद वन वीक के अंदर आप लोगों का जो रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो 15 से लेकर 17 जून के आसपास आप लोगों का जो रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। Thank you दोस्तों, कुछ प्रॉब्लम हो रही हो मैं माफ़ी चाहता हूँ, वीडियो बनाते वक्त मुझे कुछ मिस्टेक हो सकते हैं क्योंकि मैं इस समय आउटडोर में वीडियो बना रहा हूँ। धन्यवाद।